Hi Friends, देखिए आज हम ये बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। देखिए ये सिर्फ चार लाइनों की डिज़ाइन है और इसके लिए हमें एट के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, यानी आठ फंदा, आठ फंदा, आठ फंदा और प्लस हमें यहाँ पे देखिए चार फंदा एक्स्ट्रा रखना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। इस तरह से आप आठ आठ फंदों का सेट बना लीजिए और चार फंदा ऐसे ज़्यादा रख लीजिए, तो आपके किसी भी प्रोजेक्ट पे ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। देखिए इसे बनाने के लिए मैंने सिलाई पे छत्तीस फंदे डाले हैं। ये इसकी राइट साइड है, सीधी तरफ। ये डिज़ाइन राइट साइड से स्टार्ट होती है। आप अपनी पसंद का कोई भी फंदा डालने के बाद या फिर कोई भी बॉर्डर बनाने के बाद इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। देखिए इसकी पहली लाइन हम किस तरह से बनाएंगे। देखिए चार फंदा हमें उल्टा बनाना है इस तरह से, एक, दो, तीन, चार, चार फंदा उल्टा। अब धागा हम पीछे करेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमें दो का एक करना है, यानी हमें यहाँ पे एक फंदा कम करना है। तो हम दोनों फंदे में देखिए इस तरह से सिलाई करके सीधा बुनेंगे। धागा पीछे की साइड में है, ऐसे हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे एक फंदा कम हो गया। अब यहाँ पे हमने एक फंदा कम किया है तो यहाँ पे इस तरह से धागा लपेट के हम एक फंदा बढ़ाएंगे। अब यहाँ पे देखिए जाली बन जाएगी। हमने यहाँ पे एक फंदा इस तरह से बढ़ा लिया है। अब दो फंदा हमें सीधा बुनना है, एक, दो। देखिए यहाँ पे ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। यहाँ पे हमने आठ फंदे में डिज़ाइन बना लिया है। अब इसी इतनी डिज़ाइन को हमें रिपीट करना है। देखिए मैं आपको यहाँ पे ऐसे पिन लगा के बता देती हूँ। ये आठ फंदा हमने बना लिया। अब यहाँ पे इसी को हमें रिपीट करना है, तो धागा हम आगे करेंगे और जिस तरह से हमने ये चार फंदा बनाया है उल्टा हमें उसी तरह से बनाना है। एक, दो, तीन, चार, चार उल्टा, धागा पीछे करके दो का हम एक करेंगे, फिर धागा लपेट के एक फंदा ऐसे बढ़ाएंगे, फिर दो फंदा सीधा, एक, दो।
देखिए हमने इसी तरह से यहाँ पे बना लिया है। अब इसी आठ फंदे को हम रिपीट करेंगे यहाँ से यहाँ तक। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, यहाँ से यहाँ तक मैंने बना लिया है। देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से पिन लगा लिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। आठ आठ फंदे का ये सेट हो गया और देखिए चार फंदा यहाँ पे ये एक्स्ट्रा है। तो ये वाली डिज़ाइन हमने बना ली। अब यहाँ पे इस चार फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, धागा आगे करके ऐसे उल्टा। देखिए एक लाइन कंप्लीट हो गई। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉन्ग साइड में उल्टी तरफ। अब देखिए उल्टी तरफ से हमें पूरी लाइन उल्टी बनानी है। देखिए ये जाली वाला फंदा है तो इसे हम इस तरह से उल्टा बना लेंगे। देखिए ऐसे हमें यहाँ से यहाँ तक बनाना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, दो लाइन हमने बना लिया है। इसे हम पलट लेंगे इसकी राइट साइड में सीधी तरफ। अब हमें इसकी तीसरी लाइन बनानी है, थर्ड रो। अब देखिए तीसरी लाइन हम किस तरह से बनाएंगे, ये चार फंदा तो हम उसी तरह से बनाएंगे उल्टा, एक दो तीन चार, चार उल्टा। अब यहाँ पे धागा हम पीछे करेंगे। अब देखिए दो फंदा हमें सीधा बुनना है, एक दो। अब यहाँ पे हम एक फंदा बढ़ाएंगे, ऐसे लपेट के एक फंदा हम इस तरह से बढ़ा लेंगे। अब यहाँ पे इन दो फंदों को हमें एक साथ सीधा बुनना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ये बढ़ाया हुआ फंदा लेके सात। अब ये दो का हम एक कर देंगे तो यहाँ पे फिर से आठ फंदा हो जाएगा। लेकिन देखिए हमें इस फंदे को इस तरह से पलट लेना है और यहाँ पे हम ऐसे पीछे की साइड में सिलाई करके दो का एक कर देंगे। ऐसे हम दोनों फंदे में सिलाई करके ऐसे सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ फंदा हो गया। इस तरह से इसका सेट हो गया। अब इसी इतनी डिज़ाइन को हम यहाँ पे रिपीट करेंगे। चार फंदा उल्टा, एक दो तीन, चार, धागा पीछे, दो सीधा, एक, दो, फिर एक फंदा बढ़ाएंगे और इसे हम ऐसे पलट के ऐसे दो का एक कर देंगे। इस तरह से हमें यहाँ से यहाँ तक बनाना है और लास्ट का ये चार फंदा भी हमें उल्टा बनाना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है, तीन लाइन हमने बना लिया है। अब इसे हम पलट लेंगे इसकी रॉन्ग साइड में, उल्टी तरफ। थर्ड रो हो गई, अब हमें इसकी फोर्थ रो बनाना है, चौथी लाइन। अब देखिए चौथी लाइन हमें दूसरी लाइन की तरह बनाना है, पूरी लाइन उल्टी हम बुनेंगे इसे। देखिए इस तरह से हम यहाँ से यहाँ तक पूरी लाइन उल्टी बनाएंगे। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, चार लाइन हमने बना लिया है। देखिए इस तरह से चार लाइन की डिज़ाइन हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इसी चार लाइन को हम रिपीट करेंगे। जिस तरह से हमने इसकी पहली लाइन बनाई है फर्स्ट रो, तो यहाँ पे हम फर्स्ट रो को रिपीट करेंगे। मैं आपको थोड़ा सा बना के बता देती हूँ। देखिए चार फंदा उल्टा, धागा पीछे, ऐसे हम दो का एक करेंगे, जैसे हमने इसकी पहली लाइन में किया था उसी तरह से। यहाँ पे एक फंदा ऐसे बढ़ाएंगे, अब ये दो फंदा सीधा, इस तरह से हमने आठ फंदे बना लिए हैं। फ्रेंड्स इसी चार लाइन को हम रिपीट करते जाएंगे तो ये डिज़ाइन देखिए इस तरह से बन जाएगी। फ्रेंड्स बहुत ही इजी डिज़ाइन है ये, देखिए कितनी जल्दी ये बन जाती है। देखिए ये इसकी राइट साइड है और ये इसकी रॉन्ग साइड है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप Mere Channel पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.